हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में ट्रिपल सी के एग्ज़ाम में सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले Internet और Email के 30 अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन के बारे में बताया गया है। तो मैं हूं kajal और स्वागत करती हूं आपका अपने KnowledgeGuru kajal channel में। हमारी आज की इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन है, विश्वव्यापी जाल ट्रिपल डब्ल्यू के आविष्कारक या प्रवर्तक हैं। ऑप्शन है Bill Gates, Leon Fugg and Russell या फिर टिम बर्नर्स ली। तो देखिए ट्रिपल डब्ल्यू, ट्रिपल डब्ल्यू में वर्ल्ड वाइड वेब, तो वर्ल्ड वाइड वेब के जो आविष्कारक थे वो थे हमारे टिम बर्नर्स ली। तो ऑप्शन डी यहाँ करेक्ट है। नेक्स्ट है, Internet पर किए जाने वाले कार्य को क्या कहते हैं? ऑप्शन सर्फिंग, गैम्बलिंग, ए और बी दोनों या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो देखिए गाइज, Internet पर जो हम कार्य करते हैं उसके बारे में पूछ रहा था। तो यहाँ पर जो है ना दो बात होती है, एक होता है हमारा सर्फिंग, ठीक है, एक होता है हमारा सर्फिंग और एक होता है हमारा ब्राउजिंग। तो इन दोनों में क्या डिफरेंट है गाइस? देखिए इन दोनों में बस थोड़ा सा ही डिफरेंट है। सर्फिंग क्या है, आपको Internet पर आप कुछ बोर हो रहे हो, बैठे बैठे बोर हो रहे हो, तो आप सोच रहे हो कुछ गेम या मूवी देख लें, तो बिना किसी पर्पज के अगर आप कुछ सर्च कर रहे हो तो वो कहलाती है हमारी सर्फिंग, ठीक है। और ब्राउजिंग किसी पर्पज को लेकर आप किसी चीज़ को सर्च कर रहे हो तो वो कहलाती है हमारी ब्राउजिंग। तो बस इतना सा ही डिफरेंट है। तो यहाँ पर जो इसका आंसर करेक्ट है वो है ऑप्शन ए सर्फिंग। नेक्स्ट है, Email एड्रेस में पहले वाले नाम को क्या कहते हैं? Option domain, user ID, range या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो Email एड्रेस में हमारे भाग होते हैं तीन, ये तो शायद आपको अच्छे से पता ही होगा। तो जो हमारा फर्स्ट भाग होता है मीन्स इधर होता है, तो ये कहलाता है हमारा यूज़र नेम। ये हमारा पहला भाग जो कहलाता है वो कहलाता है हमारा यूज़र नेम। आपको यहाँ पे क्लियर होगा होगा कि आ, इसका आंसर क्या है, मैं आपको बता रही हूँ। और जो हमारा बीच में यहाँ पे जो होता है ये होता है हमारा गूगल मेल, ठीक है, ये हमारा गूगल मेल होता है। और इधर सबसे यहाँ पे जो राइट साइड में होता है ये होता है हमारा डोमेन नेम। तो ये पहले नाम को पूछ रहा, तो आपका जो आंसर होगा वो होगा हमारा बी करेक्ट। नेक्स्ट है, याहू, गूगल एवं एमएसएन है क्या है ये पूछा गया है। Internet site, computer brand, Switzerland में बनी वाली घड़ियां या फिर शनि ग्रह के छल्ले। तो याहू, गूगल ये आपके सर्च इंजन है और एमएसएन मीन्स माइक्रोसॉफ्ट नेटवर्क जो Internet पर क्या सेवा ही प्रदान करता है। तो ये जो है ये है हमारे Internet साइट, तो ऑप्शन ए करेक्ट है।
नेक्स्ट है, सही वेबसाइट क्या है? ऑप्शन है www.rediff.com, www.rediff.com, www.rediff exclamation mark com या फिर www.rediff.com। तो देखिए यहाँ पे रेडिफ की जो है ना वेबसाइट पूछी गई है। रेडिफ जैसे कि आपका गूगल मेल है, याहू मेल है, उसी प्रकार क्या है रेडिफ है, जो जिसपे हम अपनी न्यूज़ या ऑनलाइन इंफॉर्मेशन या शॉपिंग ये सब पाते हैं। तो उसी की वेबसाइट पूछी गई। तो रेडिफ की जो वेबसाइट होती है वो होती है हमारी www.rediff.com। तो ये होती है हमारी। तो ऑप्शन ए क्या है हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट है, इंट्रानेट क्या है? ऑप्शन है सूचना के अंतरण के लिए प्रयुक्त अंतरिक्ष Internet, सूचना को बाहरी कंपनी को अंतरण करने के लिए प्रयुक्त अंतरिक्ष नेटवर्क, सूचना को दो संस्थाओं के बीच में अंतरण करने के लिए प्रयुक्त नेटवर्क, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए एक तो होता है हमारा Internet, ठीक, एक होता है हमारा Internet, लेकिन ये क्या है, ये है हमारा इंट्रानेट। तो इंट्रानेट जो होता है वो क्या करता है, यह सूचनाओं को दो संस्थाओं के बीच अंतरण करने के लिए प्रयुक्त नेटवर्क है। ये होता है हमारा Internet. तो ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट है, Email भेजने के लिए आपके पास क्या होना चाहिए? ऑप्शन है Email प्राप्त करने वाले का email address, internet connection, modem और टेलीफोन, या फिर उपयुक्त सभी। तो अगर आपको किसी को Email भेजना है गाइस, तो आपके पास क्या होना चाहिए? आपके पास उसका एड्रेस भी होना चाहिए। अगर आपके पास Email एड्रेस नहीं होगा तो क्या आप उसको Email भेज पाओगे? नहीं भेज पाओगे ना, बिना Internet कनेक्शन की भी नहीं भेज पाओगे। मॉडम और टेलीफोन भी होना चाहिए। तो यहाँ पर ये तीनों क्या है, ये तीनों ऑप्शन यहाँ पे इसमें इंक्लूड है, तो उपयुक्त सभी यहाँ पर करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, मॉडम का पूरा नाम है। Option modulator demodulator, modulator demodulation, modulator disconnection, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए मॉडम, मॉडम जो है हमारा जो लिखा जाएगा वो इस तरह से लिखा जाएगा, मो एंड डम, ठीक है, ये हो गया हमारा मोडम, ठीक है गाइस। तो जो हमारा मो है ये है हमारा मॉड्यूलेटर, ठीक, और जो हमारा डैम है ये है हमारा डी मॉड्यूलेटर। तो मॉडम की फुल फॉर्म आपको पता चल गई होगी, मॉड्यूलेटर एंड डी मॉड्यूलेटर। मॉड्यूलेटर कैसे वर्क करता है? ये डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में परिवर्तित करता है, तो ये क्रिया कहला गई हमारी मॉड्यूलेटर। और जो एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में परिवर्तित करेगा वो कहलाएगा हमारा डीमॉड्यूलेटर। और इन दोनों की क्रिया जो है, जो वर्क करती है इन दोनों को लेकर, वो होती है हमारी मॉडम। तो ये है इसकी डेफिनेशन। तो अब आपको ये पूरा अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब आपको यहाँ से कुछ भी क्वेश्चन आ जाए तो आप उसको इजीली से कर सकोगे। नेक्स्ट है, सर्वर कंप्यूटर वे होते हैं जो डैश दिया गया से जुड़े दूसरे कंप्यूटर को रिसोर्स प्रदान करते हैं। ऑप्शन है मेन फ्रेम, नेटवर्क, क्लाइंट या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सर्वर कंप्यूटर वे होते हैं जो यहाँ जहाँ डैश है ना, यहाँ पाएगा नेटवर्क, जो नेटवर्क से जुड़े दूसरे कंप्यूटर को क्या है, रिसोर्स प्रदान करते हैं। तो ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट, Internet की सुविधा के लिए न्यूनतम किस किस्म का कंप्यूटर होना चाहिए? ऑप्शन है चार सौ छियासी प्रोसेसर युक्त 500 एमबी हार्ड डिस्क और 8 एमबी रैम, तीन सौ छियासी प्रोसेसर युक्त 300 एमबी हार्ड डिस्क और 6 एमबी रैम, दो सौ छियासी प्रोसेसर युक्त 200 एमबी हार्ड डिस्क और 4 एमबी रैम, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके कंप्यूटर में Internet जो है ना अच्छा चले, तो उसके लिए कंप्यूटर में जो है ना चार सौ छिया चार सौ छियासी प्रोसेसर होना चाहिए, उसकी जो हार्ड डिस्क है वो 500 एमबी और जो रैम है वो 8 एमबी तक होनी चाहिए। तो हमारा ऑप्शन ए क्या है यहाँ पर करेक्ट है। नेक्स्ट है, वेब को लिखा जा सकता है मीन्स किसमें? तो ऑप्शन है नोटपैड पर, वर्डपैड पर, एमएस वर्ड पर या फिर उपयुक्त सभी में। तो वेब, ये जो हमारी एच टी एम एल लैंग्वेज होती है, एच टी एम एल इसको बोलते हैं हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। तो हम इसको अपने नोटपैड पे भी बना सकते हैं भाषा को, वेब वर्ड पैड पर भी, एम एस वर्ड में भी, इन तीनों में बना सकते हैं। तो यहाँ पे क्या हो गया, उपयुक्त सभी is the correct answer. Next है, Internet के लिए डायल अप कनेक्शन जो बनाया जा सकता है वो किससे बनाया जा सकता है? ऑप्शन है माई डॉक्यूमेंट से, एक्सप्लोरर से, माई कंप्यूटर से या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आप जो इसे डायल अप कनेक्शन को बना सकते हो तो वो बना सकते हो आप माई कंप्यूटर के ऑप्शन से। माई कंप्यूटर ऑप्शन होता है ना, आप इससे अपना डायल अप कनेक्शन बना सकते हो। नेक्स्ट है, निम्न में से Internet की सुविधा नहीं है। ऑप्शन है टेम्पलेट, डाटाबेस, ऑनलाइन संचार या फिर टेलनेट। तो देखिए गाइस, हमारा डाटाबेस भी हमारी Internet की सुविधा है, ऑनलाइन कम्युनिकेशन भी हमारी Internet की सुविधा है और आपका टेलनेट भी हमारी Internet की सुविधा है। लेकिन टेम्पलेट जो है ये तो हमारी एम एस वर्ड की, हमारी एम एस ऑफिस की सुविधा है, ना कि हमारे Internet की। तो ऑप्शन ए क्या है यहाँ पर करेक्ट हो गया। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा सर्च इंजन है? ऑप्शन है गूगल, अल्टाविस्टा, याहू या फिर उपयुक्त सभी। तो देखिए सर्च इंजन हमारा गूगल भी है, अल्टाविस्टा भी है, याहू भी है। तो ये सारे क्या हैं? ये सारे हमारे सर्च इंजन है। एक चीज़ और बता देते हैं, एक क्वेश्चन ये बहुत आ रहा है कि डक डक गो ये क्या है? डक डक गो, ठीक है, डक डक गो, तो ये भी क्या है? ये भी हमारा एक सर्च इंजन ही है। तो ये क्वेश्चन बहुत आ रहा है, आप इस पर भी ध्यान देना। तो यहाँ पे हो गया option D correct. Next, internet का पर्याय है। Option cyber space, gopher space, world wide web या फिर इंट्रानेट। तो जो हमारा Internet का तात्पर्य होता है वो होता है हमारा वर्ल्ड वाइड वेब से। तो ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट है, वेबसाइट को नेविगेट करने के लिए यूजर को डैश दिया गया है, किसमें प्रवेश करना होता है? U R L, W W W, P P P या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए डब्ल्यू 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 ये तो हो गया हमारा world wide web, P P P ये हो गया हमारा पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल, ठीक है। और जो हमारा यू आर एल है ये हो गया हमारा यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, ठीक है। तो हमारे वेबसाइट को अगर हमें नेविगेट करना तो हम जो प्रवेश करेंगे वो करते हैं यू आर एल में, तो ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट, Internet पर किसी दूसरे के मेल बॉक्स में संदेश भेजना क्या कहलाता है? E business, e letter, cyber mail या फिर Email. तो Internet पर आप अगर किसी दूसरे को जो है ना मेल बॉक्स में क्या कर रहे हो, मैसेज कर रहे हो, तो ये हमारा क्या कहलाएगा? ये कहलाता है हमारा Email. Email पर क्या करते हो आप, किसी के मेल बॉक्स में संदेश को भेजते भी हो और प्राप्त करते भी हो। तो ये सारी प्रक्रिया जो होती है वो होती है हमारी Email के अंदर। तो ऑप्शन डी करेक्ट है। नेक्स्ट है, Internet का स्वामी कौन है? तो जो ऑप्शन दिए गए हैं वो है I T F, N S F, A R B दोनों या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो देखिए यहाँ ऑप्शन दिया गया I T F and N S F, ये क्या है? ये दोनों ही हमारे Internet के स्वामी नहीं है। तो ऑप्शन डी यहाँ ऑटोमेटिकली करेक्ट हो गया, उपयुक्त में से कोई नहीं, क्योंकि ये ना तो ये है हमारा और ना ये है। लेकिन अगर क्वेश्चन में पूछ लेता, क्वेश्चन में क्या पूछ लेता कि Internet के जो हैं वो इन्वेटर कौन है, Internet के इन्वेटर कौन है या फिर आविष्कारक कौन है, तो तब हमारा आंसर आता विंट सर्फ। तो आप ये बात याद रखना। नेक्स्ट है, किस विशेष सूचना से संबंधित परिणाम प्राप्त करने के लिए प्रयोग आता है? वेब इंजन, खोज सेवाएं, सर्च इंजन या फिर खोज मोटर्स। तो देखिए अगर आपको कोई विशेष सूचना से संबंधित कोई परिणाम क्या है प्राप्त करना है, रिकवर करना है, तो क्या करते हो आप? आप यूज़ करते हो सर्च इंजन का। जैसे कि आपका जो है ये गूगल, गूगल क्या है, ये आपका एक सर्च इंजन ही तो है। आप गूगल पे कुछ भी समझ में नहीं आता, झट से क्या कर लोगे, उस सूचना को कुछ भी है ना उसे सर्च करने बैठ जाओगे, तो आपको क्या मिलता है वहाँ पे, कोई भी परिणाम या सूचना जो है मिल जाती है। तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट है।
नेक्स्ट है, Email प्रारूप के किस भाग में वास्तविक संदेश लिखा जाता है? तृतीय भाग में, द्वितीय भाग में, ए और बी दोनों में या दोनों में से कोई नहीं। तो अभी आपको मैंने पीछे क्वेश्चन में बताया है कि हमारी जो Email है, ठीक है गाइस, हमारी जो Email है इसके जो भाग हैं वो है हमारे तीन। तो यहाँ बात कर रहे हैं ये वास्तविक संदेश की। तो जो वास्तविक संदेश लिखा जाता है वो लिखा जाता है हमारे तृतीय भाग में। एग्जाम में क्वेश्चन कुछ इस तरह से भी आया है कि Email के भाग कितने हैं, ऐसे दे देंगे प्रथम, द्वितीय, तृतीय या चतुर्थ। तो तब क्या करेंगे आप, तब तीन पर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा एक प्रकार का प्रोटोकॉल है? Option E S C L L, RAM, D B A या फिर टी सी पी I P. तो जो हमारा प्रोटोकॉल होता है वो होता है हमारा guys T C P and I P. T C P and I P क्या है, ये हमारा एक तरह का प्रोटोकॉल है। T C P transmission control protocol और I P हमारा Internet प्रोटोकॉल। तो ऑप्शन डी करेक्ट है। नेक्स्ट है, दो या दो से अधिक पॉइंट के बीच स्थायी तौर पर जुड़े हुए सर्किट को क्या कहते हैं? Option switched channel, private leased line, permanent channel या इनमें से कोई नहीं। तो दो या दो से अधिक पॉइंटों के बीच से जो आपस में ऐड होगा ना सर्किट, उसको बोलेंगे हम प्राइवेट लीज्ड लाइन। तो हमारे यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट है, Internet एक्सप्लोरर है। ऑप्शन है search engine, browser program, database या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो हमारा जो ये Internet एक्सप्लोरर है तो ये क्या है, ये हमारा एक ब्राउज़र प्रोग्राम है। आपके क्रोम हुए, ओपरा हुए, ये भी क्या है, ये भी एक ब्राउज़र ही है, तो आप ये याद रखना। तो यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट है, एक बिल्डिंग के भीतर नेटवर्क के लिए उपयुक्त है लैन, वैन, ए और बी दोनों या उपयुक्त में से कोई नहीं। अगर हम बात गाइस यहाँ पर बिल्डिंग की करते हैं, ओनली बिल्डिंग या फिर आपका सिंगल रूम की बात करें तो वहाँ पर हमारा जो यूज़ होगा वो होगा हमारा LAN, means local area network, ये हमारा यूज़ होगा। तो ऑप्शन ए यहाँ करेक्ट है। नेक्स्ट है, दो नेटवर्क को आपस में जोड़ने वाला कंप्यूटर है लिंक, सर्वर या फिर गेटवे। तो देखिए एक नेटवर्क हमारा ये रहा और एक नेटवर्क हमारा ये रहा, इन दोनों नेटवर्कों को जो आपस में जोड़ेगा इस तरह से वो कहलाएगा हमारा गेटवे। तो option A, option C sorry क्या करेक्ट है। नेक्स्ट है, डब्ल्यू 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 पर प्राप्त डॉक्यूमेंट को कहेंगे Rediff dot com, Lycos dot com, node या फिर स्पाइडर। तो अगर आप वर्ल्ड वाइड वेब से कोई डॉक्यूमेंट क्या करते हो, प्राप्त करते हो, तो उस डॉक्यूमेंट को कहते हैं हम स्पाइडर। ऑप्शन डी करेक्ट है।
नेक्स्ट, निम्न में से मुफ्त Email कौन सी वेबसाइट उपलब्ध कराती है? Option Rediff dot com, Lycos dot com, email या उपयुक्त सभी। तो जो हमारी मुफ्त यानी कि जो फ्री की Email होती है, मीन्स जिसका कोई चार्ज ही नहीं लगता, वो हमारी रेडिफ डॉट कॉम भी होती है, इस पर भी कोई चार्ज नहीं लगता, लाइकोस डॉट कॉम पे भी और हमारी Email पर भी। तो उपयुक्त सभी यहाँ पे क्या हो गया, करेक्ट हो गया। नेक्स्ट है हमारा बाइनरी सिंक्रोनस किस पर आधारित है? ऑप्शन है करेक्टर कंट्रोल, बिट, दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो ये जो था हमारा बाइनरी सिंक्रोनस, ये हमारा आधारित था गाइस करेक्टर कंट्रोल पर, ठीक है। तो ऑप्शन ए यहाँ करेक्ट है। अगर बात एच डी सी एल की कर लेते, अगर एग्जाम में आ जाए ना एच डी सी एल किस पर आधारित है, तो ये आधारित है हमारा बिट पर, तब ऑप्शन बी आएगा, तो आप ये याद रखना।
नेक्स्ट है, डिजिटल कम्युनिकेशन को सहयोग देने के लिए बड़ी संस्था द्वारा उपयोग की जाने वाली विशेष उच्च गति की लाइन क्या कहलाती है? ऑप्शन है satellite, express card, cable modem या टी वन और टी थ्री लाइन। तो जो हमारा डिजिटल कम्युनिकेशन था उसको जो सहयोग देती थी उस उच्च गति की लाइन थी हमारी guys T one and T three. ये
और गाइस हमारी आज की इस वीडियो का जो लास्ट क्वेश्चन है वो है डीएनएस का पूर्ण रूप क्या है, मतलब डीएनएस की फुल फॉर्म पूछी गई है। तो ऑप्शन है domain name system, driving name system, domain navigation system या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसकी जो फुल फॉर्म होती है वो होती है हमारी डीएनएस की डोमेन नेम सिस्टम। तो ऑप्शन तो गाइस ये थे वो Email और Internet के 30 क्वेश्चन जो मैंने आपको डीपली से समझाए। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब कर देना और उसके बराबर में जो नोटिफिकेशन बेल आइकन है उसे ऑन कर देना, ताकि जब भी हम कोई न्यू अपडेट लाएं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अभी तक के लिए good bye, take care guys and thank you for watching this video.